हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी डॉग ब्रीड की जो लोगों ने बहुत बदनाम कर रखी है, जो कि हैं rottweiler. कई कहते हैं ये अपने मालिक को भी मार देती है, ऐसा कुछ नहीं है। rottweiler एक बहुत ही प्यारी डॉग ब्रीड है जो अपने ऑनर के लिए बहुत लॉयल होती हैं। अगर आप भी rottweiler के शौकीन हैं और rottweiler को अडॉप्ट करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम rottweiler ब्रीड के फायदे और नुकसान के बारे में बताएंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना।
वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को करते हैं शुरू। सबसे पहले बात करते हैं rottweiler को रखने के फायदे के बारे में। लॉयल। rottweiler बहुत वफादार डॉग ब्रीड है। ये बहुत अच्छा गार्ड डॉग है। ये अपने ऑनर की रक्षा के लिए अपनी जान को भी जोखिम में डाल सकता है। ट्रेनिंग। rottweiler बहुत चालाक और फुर्तीले डॉग होते हैं। इन्हें ट्रेनिंग देना बहुत आसान होता है। आप जो भी सिखाओगे ये आसानी से सीख लेते हैं।
पावरफुल। rottweiler बहुत ही ताकतवर डॉग ब्रीड है और ये बहुत मजबूत कद काठी वाले डॉग होते हैं। इनका वजन 60 किलो तक हो सकता है। अगर आप एक पावरफुल डॉग रखना चाहते हैं तो rottweiler को रख सकते हैं और आपके पास rottweiler हैं तो कोई भी आपके घर में घुसने की कोशिश नहीं करेगा। फ्रेंडली। rottweiler ताकतवर होने के साथ साथ एक बहुत प्यारा डॉग है। अगर आप उसे बांध के ना रखे और बचपन से उसे सोशलाइज कराए, और इन्हें खेलना बहुत पसंद है और बच्चों के साथ भी बहुत अच्छे से खेलते हैं। अब बात करते हैं rottweiler रखने के नुकसान के बारे में। स्पेस और टाइम। अगर आप किसी फ्लैट या छोटे घर में रहते हैं तो rottweiler ना रखें, क्योंकि rottweiler को घूमने के लिए बड़ी जगह चाहिए और अगर आपके पास टाइम की कमी है तो भी आप rottweiler ना रखें, क्योंकि उसे आपका पूरा टाइम चाहिए, नहीं तो वो अग्रेसिव हो जाएगा। हेयर फॉल। rottweiler के बहुत ज्यादा हेयर फॉल होता है। अगर आप rottweiler रखते हैं तो आपको भी ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी।
एक्सरसाइज। दोस्तों, अगर आपके पास rottweiler है तो उसे डेली एक्सरसाइज करवानी बहुत जरूरी है, क्योंकि rottweiler एक पावरफुल ब्रीड है और इसका एनर्जी लेवल बहुत हाई होता है और एक्सरसाइज से उसका एनर्जी लेवल डाउन रहेगा और वो शांत रहेगा, नहीं तो वो अग्रेसिव हो सकता है। अग्रेसिव। rottweiler को ज्यादा बांध कर ना रखे और बचपन से ही उसे सोशलाइज करवाए। ऐसा न करने पर वो अग्रेसिव हो सकता और अग्रेसिव rottweiler को संभालना बहुत मुश्किल हो सकता है। ये थे कुछ पॉइंट rottweiler के बारे में। अगर आपके पास rottweiler है तो आपको ये बातें ध्यान रखना जरूरी है। लेकिन किसी भी डॉग का अग्रेसिव होने में उसके ऑनर की गलती होती है। अगर आप किसी भी ब्रीड के डॉग को बांध कर रखेंगे या उसको टाइम नहीं देंगे, उसके साथ खेलेंगे नहीं तो कोई भी डॉग अग्रेसिव हो जाएगा। इसी के साथ वीडियो को करते हैं समाप्त और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।